दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे मात्र एक दिन में अपनी बवासीर को जड़ से ख़त्म कर पाएंगे। और बवासीर की समस्या से आजकल बच्चे और बूढ़े सभी लोग परेशान रहते हैं। साथ ही बवासीर की समस्या में आपको असहनीय दर्द का भी सामना करना पड़ता है। होता यह है कि जब आप बीड़ी पीते हैं या सिगरेट पीते हैं तो वो धुआं आपके शरीर के अंदर जाता है और धुएं के साथ आपके टॉक्सिन भी अंदर जाते हैं, जिसके कारण आपको बवासीर की समस्या होती है। साथ ही यदि आप गुटखा खाते हैं तो गुटखे का लार आपके शरीर के अंदर जाता है और गुटखा में जो टॉक्सिन पाया जाता है उसके कारण भी आपको बवासीर की समस्या होती है। और बवासीर का एक और मुख्य कारण ज़्यादा तला हुआ भोजन करना, ज़्यादा मिर्च मसाले वाला भोजन करना, साथ ही बाजार के फुल्की, चाट, समोसे आदि का सेवन करने के कारण भी आपको पेट में अपच बनती है। यह अपच बाद में आपको बवासीर की समस्या बना देती है। इसके अलावा बवासीर का एक मुख्य कारण आपका पानी कम पीना है, जिसके कारण आपके शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिसे डिहाइड्रेशन कहते हैं, जिस कारण आपको बवासीर की समस्या हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्राकृतिक नुस्खा लेकर आया हूं जिसकी मदद से आपके बवासीर के मसों को जड़ से ख़त्म करेगी, साथ ही बवासीर में जो दर्द होता है यह उस दर्द को भी परमानेंट ख़त्म करेगी। तो इसमें जो हम नुस्खा इस्तेमाल करेंगे या जो चीज़ें इस्तेमाल करेंगे वो सब प्राकृतिक हैं और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आप बाज़ार से यदि कोई भी प्रोडक्ट या क्रीम उपयोग करते हैं तो उनका साइड इफ़ेक्ट होने लगता है, जिससे आपको बवासीर की समस्या और ज़्यादा होने लगती है और आपको असहनीय और ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको जो एक नुस्खा बताऊंगा यह बिल्कुल प्राकृतिक है। इसके लिए आपको जो सबसे पहली चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है नारियल का तेल। नारियल के तेल में विटामिन ए पाया जाता है, विटामिन बी पाया जाता है, विटामिन डी पाया जाता है, विटामिन बी सिक्स पाया जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है, जो आपके बवासीर के मसों को झड़ाने में मदद करता है, आपकी स्किन को रिस्टोर करता है, साथ ही आपको जो असहनीय दर्द होता है उसको भी दूर करता है। तो इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, एक चम्मच के बराबर इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम नारियल का तेल ले लेंगे। इस प्रकार आपको एक चम्मच के बराबर इसमें नारियल का तेल ले लेना है। अब इसमें जो अगली चीज़ हमें हम इसमें ऐड करेंगे वो है aloe vera gel. Aloe vera gel एक दिव्य औषधि है जो बहुत प्राचीन समय से हमारे भारत में उपयोग करते आ रहे हैं। एलोवेरा जेल में कुछ ऐसे प्राकृतिक तत्व पाए जाते हैं जो आपके बवासीर के मसों को झड़ाते हैं, आपकी स्किन को रिस्टोर करते हैं, साथ ही आपको जो दर्द होता है उस दर्द को भी कम करते हैं और आपकी उस जगह पर मॉइस्चर पैदा करते हैं। साथ ही एलोवेरा जेल में anti bacteria, anti fungal properties पाई जाती है जो आपके बवासीर के फंगल इन्फेक्शन को दूर करेगी, साथ ही बवासीर के कीटाणु को मारने में मदद करेगी। तो इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम एक चम्मच के बराबर इसमें क्या करेंगे, हम एलोवेरा जेल ऐड कर लेंगे।
इस प्रकार दोस्तों आपको दिख रहा होगा ये एलोवेरा जेल है, इसको आपको इसमें ऐड कर लेना है और एक पेस्ट बना लेना है कुछ इस प्रकार का। आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा कुछ इस प्रकार का ये पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अब इसका उपयोग कैसे करना है मैं आपको ये बताऊंगा। सबसे पहले आप एक साफ कपड़े से या कॉटन से आप अपने बवासीर की जगह को साफ कर लीजिए और इसको रुई या कॉटन की मदद से लीजिए और जहां भी आपको बवासीर है वहां पर इस तरीके से लगा लीजिए, अप्लाई कर लीजिए और करीबन दो से पाँच मिनट तक उसकी हल्के हाथों से मसाज करिए। और जब ये मिक्सचर या पेस्ट सूख जाए तो इसे रुई या कॉटन की मदद से ठंडे पानी से साफ कर लीजिए। आप देखेंगे कि आपको जो बवासीर की समस्या है वो धीरे-धीरे दूर हो जाएगी। दोस्तों आपको पता है कि बवासीर की समस्या का मुख्य कारण पानी की कमी होना है। पानी की कमी के कारण आपको डिहाइड्रेशन हो जाता है, जिसके कारण आपको बवासीर की समस्या हो जाती है। तो हम इस नुस्खे में हम पानी को ऐड करेंगे, जिससे पानी की कमी आपके शरीर में नहीं होनी चाहिए और जिससे आपकी बवासीर की समस्या भी दूर होगी। तो हमने इसमें हल्का कुनकुना पानी ऐड कर लिया है। आप पहले पानी को गर्म करिए और उसको ठंडा हो जाने दीजिए हल्का। जब वह गर्म हो जाए तो उस पानी को आप ले लीजिए। अब इसमें जो अगली चीज़ की हमको ज़रूरत होगी वो है दोस्तों ये विनेगर। विनेगर में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं, साथ ही कुछ ऐसे औषधियाँ पाई जाती हैं, साथ ही कुछ ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो आपके बवासीर के मसों को झड़ाते हैं, आपके दर्द को कम करते हैं और आपकी स्किन को रिस्टोर करने में मदद करते हैं। आपको खाने वाला विनेगर लेना होगा और इसमें क्या करेंगे दोस्तों, एक चम्मच के बराबर इसमें हम क्या करेंगे, विनेगर को ऐड कर देंगे। इसमें दोस्तों आपने देखा ये विनेगर मैंने ले लिया। अब इसमें इसको हमको ऐड कर देना है और इसका एक क्या कर लेना है दोस्तों, हमको पेस्ट बना लेना है, एक मिक्सचर बना लेना है। कुछ इस प्रकार से इन दोनों चीज़ों को मिला लेना है। इनको दो से पाँच मिनट तक आप अच्छे तरीके से मिलाइए जिससे ये आपस में मिल जाए। अब दोस्तों इसको क्या करना है, इसको आपको पीना है। आप दिन भर में जब भी आपको टाइम रहे तब आपको इसको पीना है। और दोस्तों आपको जो विनेगर यूज़ करना है वो खाने वाला विनेगर ही यूज़ करना है, जो कि अचार और मुरब्बे में डालने के लिए उपयोग किया जाता है। आप जानते हैं कि विनेगर में कुछ दिव्य औषधि पाई जाती हैं जो आपकी बवासीर के मसों को झड़ाने में मदद करती हैं। तो दोस्तों इस नुस्खे को आपको दिन भर में पीना है, जब भी आपको टाइम रहे आपको इसको पीना है। आप देखेंगे कि इसको पीने के बाद एक ही बार में आपको जो बवासीर में दर्द होता है वो ख़त्म हो जाएगा, साथ ही बवासीर के मस्से आपके झड़ने लगेंगे और बवासीर में जो भी प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो।